हमारे हाँ नमक को कभी उसकी कीमत से नहीं आका गया हमारे हाँ नमक का मतलब है इमानदारी हमारे हाँ नमक का मतलब है विश्वास हमारे हाँ नमक का मतलब है वफादारी हम आज भी कहते हैं कि हमने देश का नमक खाया है ऐसा इसलिए नहीं क्योंकि नमक कोई बहुत किम्ती चीज है ऐसा इसलिए क्योंकि नमक हमार यहां स्रम और समानता का प्रतीक है उस दोर में नमक भारत की आत्मनिर्भरता का एक प्रतीक था अंग्रेजों ने भारत के मुल्यों के साथ साथ इस आत्मन निर्वर्ता पर भी चोट की भारत के लोगों को इंग्लेंड से आने वाले नमक पर निर्वर हो जाना पड़े गांदी जी ने देश के उस पुराने दर्द को समझा जन जन से जुड़ी उस नब्स को पकड़ा और देखते ही देखते ही अंदोलन हर एक भारतिय का अंदोलन बन गया हर एक भारतिय का संकल्प बन गया साथियों इसी तरह आज़ादी की लड़ाई में अलग-अलग संग्रामों अलग-अलग गटनाओं की भी अपनी प्रेणाएं अपने संदेश हैं जिने आज का भारत आत्म साथ कर आगे बढ़ सकता है 1857 का स्वातंत संग्राम मात्मा गांधी का विदेश से लोटना देश को सत्याग्रव की ताकत फिर याद दिलारा लोकमान्य तीलक का पुर्ण स्वराज का आहवान नेताजी सुभाज संग्र बोच के नेत्रुत्व में आजाधिन फोच का दिल्ली मार्च दिल्ली चलो ये नारा आज भी हिंदुस्तान भूल नहीं सकता है 1942 का अवे विश्मन यांदोरन अंग्रे जो भारत छोड़का वद्गोश ऐसे कितने ही अंगिनेत पड़ाओ जिन से हम प्रिर्णा लेते हैं उर्जा लेते हैं ऐसे कितने ही हुतात्मा सेनानी है जिनके प्रती देश हर रोच अपनी करतग्यता व्यक्ष करता है 1857 की क्रांती के मंगल पांडे ताट्या तोपे जैसे भीर हो अंग्रेजों की फोच के सामने निर्बिक गरजना करने वाली रानी लक्ष्पी बाई हो कित्तुर की रानी चन्नमा हो रानी गाइडीन लू हो चंदर सिक राजार रामपसाद बित्मल बगत सी सुख़देव राजगुरू अत्फा उल्ला खा गुरुर रामसी टिटुस जी पोल रामा सामी जैसे भीर हो या फिर पंडित नहरू सरदार पटेल बावासाब आमबेड कर सुखास चंदरबोत मौलाना आजाद खान अब्दुल गफार खान भीर सावर कर जैसे अंगिनत जन्नायत ये सभी महान व्यक्तित्व आजादी के आंदोलन के प्रस दर्शक रहे हैं आज जी के सपनों को भारत बनाने के लिए उनके सपनों का भारत बनाने के लिए हम सामुहिक संकल पर ले रहे हैं इनसे प्रेरणा ले रहे हैं